आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, एक कॉलेज में वर्ष सन 2008 और सन 2009 में आवेदकों की विषयवार संख्या निम्नलिखित चार्ट पर दी गई है। आपका चार्ट यहाँ पे दिया गया है, ये आपका चार्ट है जिसमें सन 2008 के लिए ब्लैक कलर है और सन 2009 के लिए व्हाइट कलर है। आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे, और आपका चार्ट इस प्रकार से यहाँ पे दर्शाया गया है। अब आपका प्रश्न कह रहा है कि किस विषय के लिए मांग अधिकतम बढ़ रही है, मतलब किस विषय के लिए 1908 मतलब सन 2008 से सन 2009 में अधिकतम मांग बढ़ रही है। तो ये इसको आपको चार्ट देखकर पता करना होगा, जिसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। विकल्प नंबर एक रसायन विज्ञान, विकल्प नंबर दो गणित, विकल्प नंबर तीन कंप्यूटर, विकल्प नंबर चार जैव प्रौद्योगिकी। तो आपको ये देखना है कि अगर हम रसायन विज्ञान की बात करें तो अगर रसायन विज्ञान की बात करें तो इसमें सन 2008 में आपका कितना है, सन 2008 में ये 2170 विद्यार्थी हैं, 2170 विद्यार्थी हैं। उसके बाद ये सन 2009 में कितना हो जा रहे हैं, 2540। ये आपके कितने हो जा रहे हैं, 2540 हो जा रहे हैं। तो आपको ये देखना है कि 2540 हो जा रहे हैं, अब ये कितना परसेंट बढ़ रहे हैं। तो अगर 2540 में से 2170 हम घटा देंगे तो यह आ जाएगा हमारा 370। अगर 370 बढ़ रहे हैं और ये कितना परसेंट बढ़ रहे हैं, तो 2170 से अगर भाग दे दें 100% तो ये आपका हो जाएगा, जो आपका आंसर आएगा वो आएगा सत्रह दशमलव जीरो पाँच। इसको अगर हम कट करेंगे ऐसे तो ये आएगा सत्रह दशमलव जीरो पाँच परसेंटेज, मतलब परसेंट इंक्रीज कर रहा है। तो इसमें सत्रह दशमलव पाँच कर रहा है। अगर ऐसे ही हम गणित का देखें, गणित के लिए देखें तो गणित में हमारा कितना है, ये 230 हैं, मतलब सन 2009 में गणित में 230 हैं, 2230 हैं, और सन 2008 में 1870 है। तो कितना बढ़ गए हैं, मतलब अगर हम 2230 से 30 से 1870 घटा दें तो हमारा कितना आ जाएगा, अगर हम इतना घटा दें आ ही जाएगा हमारा 360। और ये कितना कहाँ से बढ़ रहे हैं, आपका 1870 से बढ़ रहे हैं। कितना परसेंट बढ़ रहे हैं आपको ये निकालना है। तो अगर इसको हम निकालेंगे तो ये आ जाएगा हमारा उन्नीस दशमलव दो पाँच, जीरो से जीरो कट गया। उसके बाद इसको अगर हम काटेंगे तो आ जाएगा हमारा उन्नीस दशमलव दो पाँच परसेंट इंक्रीज हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है, ये भी बढ़ रहा है। तो अगर ऐसे ही हम कंप्यूटर का देखें, अगर हम कंप्यूटर का देखें तो कंप्यूटर में कितने विद्यार्थी हैं सन 2008 में, सन 2008 में है 325 और उसके बाद सन 2009 में 425 हो जा रहे हैं। तो कितने विद्यार्थी बढ़ जा रहे हैं, अगर हम 425 से माइनस तीन सौ पच्चीस कर दें तो आपका सौ विद्यार्थी बढ़ जा रहे हैं। कहाँ से बढ़ जा रहे हैं? तीन सौ पच्चीस से बढ़ जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये कितने परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है? आपकी ये बढ़ोतरी जो हो रही है, अगर जीरो से जीरो काट मतलब पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस नौइया, उसके बाद इसको ऐसे भाग देंगे तो ये आ जाएगा हमारा तीस दशमलव सेवन सिक्स, तीस दशमलव सेवन सिक्स परसेंट इसमें वृद्धि हो रही है। ऐसे ही अगर हम जैव प्रौद्योगिकी की बात करें यहाँ पे आके, तो जैव प्रौद्योगिकी के लिए अगर हम देखें तो सन 2008 में कितना है? है 145 और सन 2009 में 324 हो जा रहे हैं। तो कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है? अगर 324 में से हम 145 घटा दें तो ये आपका आएगा, ये आ जाएगा आपका 179। कितने, कहाँ से बढ़ रहे हैं? 145 से बढ़ रहा है। तो ये कितने परसेंट की वृद्धि हो जा रही है आपकी? अगर इसको हम काट दें ऐसे तो ये आएगा आपका एक सौ तेईस दशमलव फोर फोर परसेंट, इतना परसेंट। तो आपका प्रश्न क्या पूछ रहा है कि किस विषय के लिए अधिकतम मांग बढ़ रही है? तो आपका जो ये जैव प्रौद्योगिकी है विकल्प नंबर चार, वो सही हो जाएगा क्योंकि इसमें एक सौ तेईस दशमलव चार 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 प्रतिशत की वृद्धि हो रही है और जबकि इसमें कंप्यूटर में तीस परसेंट की वृद्धि हो रही है लगभग, और गणित में उन्नीस परसेंट की लगभग वृद्धि हो रही है और रसायन विज्ञान में सत्रह परसेंट की लगभग वृद्धि हो रही है। तो सबसे ज़्यादा वृद्धि आपका जैव प्रौद्योगिकी में हो रहा है, इसलिए जैव प्रौद्योगिकी आपका राइट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।